जो टाइप हम डिस्कस करने वाले हैं, तो इसको ध्यान से देखें, इस वीडियो को, सो जो कोस्चन है, उसमें डिनोमिनेटर में, फोर्थ पावर दी होगी, एस में, एसकी फोर्थ पावर गिवन है, और प्लस सम्थिंग, इसके जो लीनियर नहीं बनते, तो हम लोग इसको ट्राइटू मेक इट इन है, क्वाडिर्टिक फेक्टर इसके जो हैं, बनाएंगे, त स्के पावर प्लस स्के प्लस स्के प्लस बनेंगे, तो यहां पर एसका एक स्केर प्लस बीका स्केर में इसको लिखता हूं, अगर मुझे इसको स्केर करना है, तो इसमें प्लस का टू टाइमस एबी, और माइनस का टू टाइमस अबी मुझे करना मेंबढ़ेगा, सबब्सक्राइब किया मैंने मैंने किया यही चीज बन गया है सक्राइब का है और यह यह बन गया । सब्सक्राइब एक प्लस टू एस का होल स्केर इस टर्म पर क्या लिख सकता हूं मैं यह तू एस का होल स्केर तो इस पूरा एक का काम कर रहा है एक प्लस टू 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 टाइम से माईनस विच्टू एसकेर बने हैं तो जब भी क्कॉस्ट्न में इस वेए आप लगो उसके क्वाडिट्री क्वेट्र करें अब देखिए S upon S की 4, 4A की 4 को मैं बात करता हूं तो this becomes S upon S square plus 2A S plus 2A square S square minus 2A S plus 2A square तो मैंने इसको denominator में लिख है क्योंकि मुझे के calculate करना है तो question है S upon S की 4 plus 4A 4 या फिर S square है तो मैं पहले इसको calculate कर रहा हूं तो यह मेरे पास बन गया अब देखो by आप लोग चाहे तो इसको पास की fraction से भी कर सकते हैं अब इसके आगे पास की fraction calculate करें A S plus B divided by first factor plus C S plus D divided by second factor लेकिन हम लोग Y inspection भी इसको very easily calculate कर सकते हैं तो let us see Y inspection करते हैं इसको देखे इसमें दो factor है एक तो यह factor है एक तो यह factor है अगर मैं इसमें से इसको subtract करता हूं इसमें से इसको subtract करता हूं S square S square कटेगा 2 A S minus time तो plus हो जाएगा 2 A S तो बन गया 4 A S 2 A S square 2 A S square भी कटता है तो यह 4 A S आता है जब मैं इसको इसको subtract करता हूं तो 4 A S में से मुझे S चाहिए है जब मैं माइनस करता हूं तो जिस subtract कर 4 A S आएगा और 4 A S मैंने डिवाइट करती है हुआ तो जो numerator है उसमें S आए तो by inspection मैंने इसको ऐसे लिख दिया है in the difference of the two terms अब मुझे अगर इसकी lepless inverse निकाल नहीं है तो that means मुझे इन दोनों की और लेपलेस इन वर्स इनवर्स तो लैपलेस इनवर्स उस्टरम की अब इसके में वाड़्टी करने कि बात करूंगा जो कि मैंने इसके पीछे वाली वीडियों में डिसकस किया हुआ है कि how to complete a square मैं s का coefficient इसमें देखूंगा that is a two times a इसका half किया मैंने तो a, a का मैंने square इसमें add करेंगे और minus b करेंगे जब मैं इसमें add करूंगा तो बन गया s square minus 2as plus a square स्केर बन गया s minus a का all square और जब मैं सब्सक्राइब करता हूं तो 2a square minus a square that is a square इसी वे से मैंने यहां भी इसके square complete किया है so this becomes a one upon four times a laplace inverse of this minus laplace inverse of this now इसमें first shifting इसमाल करेंगे क्योंकि s minus a है तो sign change होगा इसका तो a e की power 80 sign change होगा कि e की power 80 multiply हुआ है into laplace inverse of यहां पर s minus a change हुआ है तो यहां पर s plus a आ गया क्योंकि s minus a है तो plus का भी है क्योंकि यहां पर a तो था ही नहीं तो मैंने e की power 80 से multiply करें आप इसको वे से ऐसे भी सोच सकते हैं e की power 80 से multiply होगा s की जगा पर रीप्लेस करेंगे s plus a यहां पर s plus a बन किया यहां पर s plus a replace करेंगे तो a cancel s plus a similarly आप जहां भी करेंगे पर सिफ्टिंग आपने implement की लेकिन यहां पर साइन कौन सा प्लस का है तो आप e की power minus 80 करेंगे तो आप s को किसे से replace करेंगे s minus a उससे replace करना है ताकि यहां पर s स्केर बने तो आप s minus a से replace करेंगे s minus a उपर replace हुआ नीचे s plus a के अब 1 पोर 4 टाइम से e की power 80 लेप्लेस इनवर्स ओफ इसको भी दो आप चाहें तो यहां पर भी शोट सकते हैं यह इसका एंसर हो गया अगर आप next पर सीट करना चाहें कर भी सकते हैं तो simplify किया है मैंने थोनों में देखिए यहां पे मैंने एकसाँ किया जो मैंने को स्कोफ करके लिए तो बार निए इस में से एक टू जो है इसके ना इसके नीचे रख दिया और टू थाइम से मैं भाहर दो इसी प्रिवकेम साइन साइन वाली टर्म और स्ट साइन गुए साथ इसी वेसे यह इसका एंसर हुआ इसी पेटरन में आ जाएंगे और जादा स्टूडेंट को जो डिफीकल्टी है इसी में होती है थेंक यू वेरी मच